स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम बात करेंगे कि काला धन यानी ब्लैक मनी किसको कहते हैं, उसकी डेफिनेशन क्या है और भारत में कितना काला धन है कि भारत सरकार ने कुछ जवाब बताया है कि भारत में इतना, बाहर के विदेशों में इतना काला धन पड़ा है। क्लियर? अब आइए, हाल फिलहाल में सरकार ने, अभी आपको पता है शीतकालीन संसद सत्र चल रहा है, उसमें संसद ने संसद में भारत ने कहा है, भारत सरकार ने कहा है कि 2015 के दौरान एक स्कीम समझ लो, एक स्कीम चलाई थी, उसके अकॉर्डिंग जो रुपया इकट्ठा किया गया था वो 2476 करोड़ रुपया था, यानी लगभग 2500 करोड़ रुपया इकट्ठा किया था। और यह कहा गया कि देखो पिछले पाँच सालों में जो विदेशी खाते हैं यानी फॉरेन अकाउंट है उसमें कितना काला धन पड़ा है उसका कोई आधिकारिक अनुमान नहीं है कि हाँ इतना पर्टिकुलर अमाउंट बाहर रखा है, नहीं, कोई अमाउंट कुछ नहीं पता है। और एक पनामा पैराडाइज पेपर लीक हुए थे, आपको पता हो कुछ टाइम पहले पनामा पेपर, पनामा और पेपरडाइज पैराडाइज, पनामा और पैराडाइज पेपर जो लीक हुए थे उसमें भारत की 930 कंपनियां शामिल थी, जिनमें जिनके बारे में बताया था कि उनका उनकी जो यहाँ पर बीस हजार तीन सौ तिरपन करोड़ रुपया उन कंपनियों से रिलेटेड है। ये बात बाहर सा, आ, मतलब इन पेपर्स में लीक हुई थी और बताया गया था यहाँ पर। क्लियर? अब एक चीज आती है कि सर ब्लैक मनी कहते किसको है? देखो ब्लैक मनी की कोई क्लियर डेफिनेशन नहीं है कि हाँ इस चीज को डेफिनेशन, इस चीज को ब्लैक मनी कह देंगे। काफी चीजों को मिलाकर एक डेफिनेशन बनाई जाती है, उन चीजों को मिला लिया जाता है। सिंपल सरल भाषा में बताऊं, देखिए अपने हमारे देश में जो अगर अधिकारियों से छुपा कर आपने रुपया रख लिया ना अपने पास, वो ब्लैक मनी है, सिंपल सी बात है, आपको टैक्स देना पड़ेगा। वरना यहाँ पर आपके सामने चीजें लिखी हुई हुई हैं, जैसे समानांतर होती है पैरेलल इकोनॉमी, काला धन यानी ब्लैक मनी, काला आय मतलब कि ब्लैक इनकम, बेहिसाब अर्थव्यवस्था यानी unaccounted economy, unaccount illegal economy, irregular economy, इन सभी को इकट्ठा करके उपयोग किया जाता है ब्लैक मनी का डिफाइन करने के लिए। अब एक फाइनेंस जो मिनिस्ट्री है हमारे देश की, उन्होंने एक गुप्त अध्ययन किया, यानी सीक्रेट सीक्रेट अध्ययन किया। उन्होंने बताया कि वर्ष 2004 में निष्कर्ष निकाला गया था कि 90% जो अनअकाउंटेड मनी है वो भारत के अनअकाउंटेड जो मनी है वो भारत के 90% जो है वो भारत के बाहर नहीं बजाय भारत के अंदर रखा है। क्लियर? अब जो काला धन है उसको दो चीजों में डिवाइड किया गया है कि भाई हाँ काले धन को दो चीजों में डिवाइड करके हमारे सामने रखा गया है। एक तो होता है कि होता है ना कि काले धन को हम कितने रूप में बांट सकते हैं, दो कैटेगरी में बांटा गया। एक तो है अवैध यानी इलीगल एक्टिविटीज। इलीगल एक्टिविटीज के मतलब होता है कि जिन्होंने अपनी कंपनी रजिस्टर नहीं करा रखी या अवैध धंधे कर रहे हो, गैर कानूनी काम कर रहे हो, अधिकारियों को सूचित ना किया हो, तो एक तो उससे रुपया जो कमाया जाएगा वो काला धन में इंक्लूड हो जाएगा। एक होता है कि हाँ भाई कंपनी तो उन्होंने वो करवा रखी है, रजिस्टर करवा रखी है, लेकिन वहां पर सूचना से रिलेटेड जो चीजें हैं वो अधिकारियों को नहीं दी जा रही, मतलब कि अपने अकाउंट को वो मैनिपुलेट कर रहे हैं। आप यहाँ पर देखें तो काफी छोटा है कि भाई इसके अंदर आप देख पाएं तो यहाँ पर दो चीजें बताई गई, एक आउट ऑफ बुक्स यानी बुक्स मतलब कि अकाउंट, अकाउंट से रिलेटेड मतलब आपका कोई, कोई खाता ही नहीं है, आप बस ऐसे पैरेलली चला रहे हो उस चीज को, अनअकाउंट अनअकाउंटेड एसेट है, मतलब आपने उसका हिसाब नहीं रख रखा हो, या आपने फर्जीवाड़ी कंपनी बना रखी हो शेयर मार्केट में शेयर करने के उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए, या आपने आपने खाता तो बना रखा है, अपनी कंपनी तो रजिस्टर है, लेकिन आप उसके अंदर सेल्स से लेकर आप मैनिपुलेट कर रहे हो, अपनी इनकम को लेकर मैनिपुलेट कर रहे हो, अपने खर्चों को लेकर मैनिपुलेट कर रहे हो, या फिर आप बेवजह की कंपनीज बनाकर या फिर एक फर्जीवाड़ी कंपनी के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें आती हैं कि ये ये करके लोग जो हैं वो रुपया बचाने की कोशिश करते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो ब्लैक मनी में आ जाती है। सिंपल सरल भाषा में जैसे मैंने कहा, अगर अधिकारियों से रुपया छुप गया तो वो ब्लैक मनी में कंसिडर हो जाएगा। क्लियर। अब क्या करते हैं, कैसे ये मार्केट में लेके आते हैं ब्लैक मनी को? देखो ब्लैक मनी को तो देख यहाँ पर एक तो जो बाहर के जो बैंक हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग स्कीम है ये, एक जो बाहर के जो बैंक है उन बाहर के बैंकों के द्वारा जो डेबिट और क्रेडिट कार्ड का जो उपयोग होता है उसमें काले धन का उपयोग किया जा रहा है भाई। प्रच्छन्न स्वामित्व का मतलब होता है एक तरीके से किसी का उसमें कौन स्वामी है या फिर कहीं कौन मालिक है उसका पता ना चले। एक क्या होता है ना कि जिनके पास काला धन होता है वो अपने धन को जैसे तैसे एक एक ऐसे व्यक्ति के तौर पर वो अपने धन को व्हाइट मनी कन्वर्ट करना चाहते हैं ताकि भैया सरकार को लगे कि हाँ ये एक साफ सुथरा व्यक्ति है, अपनी अपनी आइडेंटिटी छुपाना एक तरीके का। मिश्रित बिक्री यानी मिक्स्ड इकोनॉमी कह सकते हैं हम इसको। देखिए हमारे देश में ज़्यादातर जो हिस्सा है वो अभी भी कैश पे चलता है, और कैश पे चलने का मतलब ये हुआ कि जिनके पास ब्लैक मनी है वो ब्लैक मनी को व्हाइट मनी के साथ मिला देते हैं और जिसको पकड़ना मुमकिन नहीं होता। एक होता है संफर्क, संफरिंग, संफरिंग, संफरिंग का मतलब होता है कि एक आपने कभी आप बैंक में गए और आपने कहा हो कि मुझे इतनी अमाउंट चाहिए, मुझे अपने आपने निकलवाना हो तो पचास हज़ार आप अकाउंट निकलवा, पचास हज़ार रुपये आप अपने अकाउंट से निकलवाते हैं तो वो पैन कार्ड लेते हैं, आपके पैन कार्ड दीजिए आप, तो वहाँ पर एक ज़्यादा अमाउंट निकालते हैं तो एक अधिकारियों की नज़र आपके ऊपर आ जाती है कि यार इतना रुपया जा कहाँ से रहा है, इसके ऊपर नज़र रखी जाए। तो वहाँ पर क्या होता है कि ये लोग बड़े चालाक होते हैं, अब अपना रुपया जो है वो यहाँ पर वो एक व्यक्ति से नहीं बल्कि बहुत सारे व्यक्तियों से अकाउंट से वो निकलवाते हैं, तो इसे संफर्किंग, संफरिंग कहा जाता है। अब यहाँ पर अपने ये जो व्यापार मूल्य का गलत निर्धारण, व्यापार मूल्य का गलत निर्धारण बोले तो उन्होंने अपनी एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो चीज़ें की हैं उसका गलत बता देना कि भैया इतने का सामान आया था, इतने का नहीं, इतना महँगा है, तो वो चीज़ें गलत बता देना। और आपको पता है कि इनवॉइस जनरेट करना बहुत आसान हो गया, वो गलत इनवॉइस यानी गलत बिल बनाकर हमारे सामने पेश कर देते हैं, सरकार के सामने पेश कर देते हैं। और एक ये काफ़ी चर्चा में रहा, बेनामी संस्थाओं में जो धन हस्तांतरण, मतलब कि किसी के नाम की वो ज़मीन लेना, पता ही नहीं है किसके नाम की ज़मीन है। अभी गवर्नमेंट ने इसको टैकल करने के लिए भैया एक कानून भी बनाया था कि आओ जिनके बेनामी ज़मीन है हम लेते हैं इनको, तुम तो नाम मत रखो, हम रखवाएंगे इनका। तो बेनामी ज़मीन को लेकर यहाँ पे चीज़ें हुई थी। क्लियर। अब क्या प्रभाव पड़ता है काले धन से? देखो, काले धन से बहुत ज़्यादा चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। काले धन से एक तरीके से टैक्स नहीं आएगा, वो रुपया जो है वो मार्केट के बाहर रह गया, मार्केट के बाहर रह गया तो उससे टैक्स नहीं जनरेट होगा। अब टैक्स से जनरेट नहीं होता तो इससे सरकार को घाटा हो जाता है। सरकार को जब घाटा होता है, इस सरकार को घाटे को पूरा करने के लिए क्या करती है, टैक्स में इंक्रीजिंग कर देती है। मतलब जो, जो बाकी लोग जो टैक्स दे रहे हैं उसमें बढ़ोतरी कर देगी, सब्सिडी कम कर देगी, और अपना जो वो उधार ले रही है गवर्नमेंट किसी से तो उधार लेना और ज़्यादा कर देगी कि भैया बैलेंस तो करना पड़ेगा ना। और अब जो उसने उधार लिया है जो भी रुपया, उस पर ब्याज तो बढ़ेगा, और ब्याज बढ़ेगा जिसके कारण क्या होता है कि सरकार को मतलब इसमें बैलेंस करने में मुश्किल आती है। अब जो मुश्किल आती है तो वो क्या करेगी, अपनी मतलब कि क्या कहते हैं कि विकास के कार्यक्रम या अपना खर्च कम कर देगी सरकार। अब अगर खर्च कम कर दिया सरकार ने कि भैया उसको कुछ सड़क बनानी थी या फिर उसको कुछ और चीज़ें करनी थी सरकार को, तो उसने वो कम कर दी, कहते हैं अभी नहीं बनाएंगे या फिर कहेंगे कि ये वाला हिस्सा बना दो, ये वाला बाद में बनाए, तो अपना खर्च कम कर देते हैं। सर अगर खर्च कम कर दिया तो विकास को प्रभावित यानी डेवलपमेंट प्रभावित हो जाएगा, तो इससे फर्क पड़ रहा है। एक, एक क्वेश्चन बड़ा उठता है बच्चों के मन में कि सर इनकम टैक्स या फिर कहें कि हम टैक्स दे ही क्यों रहे हैं, वो तो हम कमा रहे हैं, हमने क्यों टैक्स दिया। देखिए आप, आप जो धन कमा रहे हो भारत सरकार, मतलब कि भारत में रहकर आप जो भी धन कमा रहे हो, तो आपके ऊपर वो जो धन कमाने के लिए जो भी जो भी व्यवस्थाएं की जाती हैं वो गवर्नमेंट के द्वारा की जाती हैं। आप जिन संसाधनों का उपयोग करके, ऐसा नहीं है कि आप आए आपने अपनी अलग ही हवा बना ली, अलग ही वातावरण बना लिया, अलग ही ज़मीन ले ली, ऐसा नहीं है। आप उसी धर, उसी देश में रह के उसी की धरती का यूज़ करते हो, उसकी ज़मीन, उसके संसाधनों का यूज़ करते हो आप पैसा जनरेट कर रहे हो। अगर आप उस पैसे को जन, मतलब आप जब वो पैसा जनरेट कर रहे हो तो आपका फर्ज बनता है कि आप उसके एवज में टैक्स दें। तो सरकार चलती कैसे, सरकार टैक्स ही जो चल रही है, तो ये चीज़ होती है। अब यहाँ पर धन संचलन, धन संचलन का मतलब होता है, देखिए जो ये लोग जो है वो काले धन को अपने पास रख लेते हैं, मतलब जो काला धन होता है वो ज़्यादातर वो सोने में कन्वर्ट करा लेते हैं। अगर वो सोना एक अचल संपत्ति है, यानी वो मतलब उसको चला नहीं सकते ना इधर उधर, तो वहां पर वो क्या आते हैं उसको छुपा के रखते हैं। अब छुपा के रखने से क्या होता है कि एक अर्थ जो हमारी इकोनॉमी है उसका बहुत बड़ा हिस्सा, जो पैसे का जो बहुत बड़ा हिस्सा है वो एक तरीके से प्रचलन में नहीं आया, मतलब साइकिल में नहीं आया, उस साइकिल में कि भी हाँ अब ये इसके पास आ रहे, एक दुकानदार के पास, अब दुकानदार से किसी थोक विक्रेता के पास जा रहे हैं, तो ऐसे वो संचलन में नहीं आया, वो एक धर, धरा का धरा रह गया वहां पर। इससे क्या होता है, इससे ये हो रहा है कि भैया वो अमीरों के बीच में चल रहा है और जिससे अवसर जो है वो कम पैदा हो रहे हैं जो बाकी लोग हैं उनके लिए। अब यहाँ पर इससे क्या होता है कि बेरोजगारी भी बढ़ती है, गरीबों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है ये चीज़। अमीर और गरीबी के बीच में असमानता बढ़ रही है। अभी आपको हाल फिलहाल में मैंने एक, एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने कहा था कि फ्रांस ने 2022 मतलब कि अब तो 2021 खत्म हो ही गया कि 2022 उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली है जिसमें उन्होंने बताया कि भारत में असमानता बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, कि कहा गया है कि भारत के सौ परसेंट, सौ परसेंट लोगों में से, सौ परसेंट लोगों में से एक परसेंट जनसंख्या के पास जो भारत रुपया कमा रहा है, वो भारत रुपया कमा रहा है, मतलब मान लो भारत सौ रुपया कमा रहा है यानी सौ परसेंट रुपया कमा रहा है, उस सौ परसेंट में से बाईस परसेंट रुपया तो इन एक परसेंट लोगों के पास है। क्लियर हुआ? और जो बाकी जो नीचे बॉटम के जो लोग हैं, पचास परसेंट जो लोग हैं, उनके पास इस सौ परसेंट रुपया में से सिर्फ तेरह परसेंट रुपया आ रहा है। तो ये हो गया यहाँ पर। तो यानी एक तरीके से अमीरी और गरीबी के बीच में तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा असमानता आ चुकी है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो काले धन से तो और ज़्यादा असमानता आ जाएगी और ज़्यादा डिफरेंस बढ़ जाएगा यहाँ पर, कम तो होने के बजाय, मतलब इक्वल तो चलेगा नहीं कि जो अब पहले चलता आ रहा था वो सेम चलता रहे, नहीं, ये तो और बढ़ता जा रहा है। तो इसके ऊपर सरकार को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। इसे क्लास भैया बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है देखा जाए तो अमीर और गरीबी के बीच में। अब सरकार ने क्या-क्या चीज़ें कर रखी हैं इसके लिए, देखो रोकने के लिए तो बहुत काम कर रखे हैं। देखिए the fugitive economic offender act 2018, the central goods and service tax act 2017, the benami transaction prohibition amendment act 2016, the black money undisclosed foreign income and asset and imposition of tax act 2015, prevention money laundering act 2002, gold amnesty scheme, ये वाली चीज़ें भारत सरकार ने चला रखी हैं। हिंदी में आपके लिए लिखा हुआ है, हिंदी में पढ़ते वक्त थोड़ा सा मेरे को आ, होता है ना कि मुझे ये चीज़ें समझ में नहीं आती हैं अधिरोपण, तो मैं लेके आ गया हूँ साथ ही साथ आपकी आप लोगों को समझ में आ जाए ये चीज़ें क्या है। क्लियर। अब भारत ने जो इंटरनेशनल मामलों में क्या-क्या चीज़ें कर रखी हैं, भारत ने देखिए इंटरनेशनल मामलों में बड़ा ही सतर्क रहा है। हमने डी टी ए ए यानी डबल टैक्स, डबल टैक्सेशन एक एक्ट कर रखा है दूसरे देशों के साथ कि भैया एक व्यक्ति जो है वो भारत में आकर काम कर रहा है, वो भारत सरकार को भी टैक्स पे कर रहा है, फिर वो अपने देश में कमा के लेके जा रहा है तो वो वहाँ के देश को भी टैक्स पे कर रहा है। तो डबल टैक्स ना लगे इसलिए भारत सरकार ने एक डबल टैक्स यानी डी टी ए कर रखा है काफ़ी देशों के साथ, ताकि व्यापार जो है वो सुगमता से यानी आसानी से हो सके। अब यहाँ पर अगर ये कर रखा है तो यहाँ पर लोग इसका तो फायदा भी उठाएंगे, वो यहाँ पर कहेंगे कि हम तो हमारे देश में दे लेंगे, फिर अपने देश में जाके कहेंगे हम तो उसी देश में दे आए। तो इस चीज़ के लिए भारत सरकार ने क्या कर रखा है, एक ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन नाम से एक पोर्टल बना रखा है कि भैया ये इन्फॉर्मेशन जो है हमारे देश में आने वाले दूसरे देश की जान, दूसरे देश के व्यक्ति की जानकारी उसके ही देश को वो देगी, और हमारे देश का कोई व्यक्ति है बाहर देश में गया वो कमा रहा है तो उसकी इन्फॉर्मेशन हमें देगी, जिससे क्या होगा इस डी टी ए का गलत उपयोग ना हो पाए। ये व्यवस्था 2017 से शुरू की गई थी। क्लियर यहाँ पे। अब संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ यानी यूएसए के साथ भी हमने एक व्यापार मतलब एक समझौता कर रखा है। उस समझौते का नाम है अमेरिका का विदेशी खाता कर अनुपालन यानी टैक्स डिसिप्लिन, ये अधिनियम हमने कर रखा है। एक हम एफ ए टी एफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के भी हम सदस्य रहे हैं। ये वही है जिसने पाकिस्तान के ऊपर वो सैंक्शन लगा रखे हैं, ग्रे लिस्ट में उनको डाल रखा है, जिससे कोई भी कंपनी जो, जो बड़ी बड़ी कंपनी है उस देश में जाके इन्वेस्टमेंट नहीं करती, जिसके कारण पाकिस्तान की बुरी हालत हो ही पड़ी है।
अब आगे की राह क्या है? देखिए आगे की राह तो ये है कि देश में जितनी भी सार्वजनिक खरीद हैं, जो विदेशी जो नागरिक है वो लेन देन कर रहे हैं रिश्वत की रोकथाम के लिए, या फिर नागरिक अपनी शिकायत कहाँ करें, या फिर जो विसल ब्लोअर है वो बताना चाहिए कि भैया यहाँ गड़बड़ हो रही है, उसकी सुरक्षा के लिए एक उपयुक्त मतलब कि एक फ्रेम फ्रेमवर्क बनाया जाए, मतलब एक ढांचा बना, एक तरीके का एक प्लेटफॉर्म बनाया जाए जो सुरक्षित हो, किसी के बारे में पता ना चले, वहाँ पर आसानी से जाके उनकी जो उन्होंने शिकायत दी तो उसका अच्छे से उस शिकायत को सुना जाए, उसकी उस शिकायत को दूर किया जाए, अगर विसल ब्लोअर है तो उसकी सुरक्षा सुनिश्चित की जाए। तो इस सारी चीज़ों के लिए एक तो एक आपको एक ढांचे की आवश्यकता पड़ेगी, उपयुक्त विधायी ढांचे की, यानी जिसको कानूनी मान्यता प्राप्त हो। अब यहाँ पर अवैध धन से निपटने के लिए जितनी भी संस्थाएं हैं भारत में उनको स्ट्रॉन्ग बनाना होगा, जैसे सीबीडीटी होगी, जो सीबीडीटी के तहत विदेशी कर, कर अनुसंधान एवं जांच प्रभाग को मजबूत करने की बहुत ज़रूरी है। एक चुनाव सुधार, चुनाव सुधार तो इसलिए क्योंकि बहुत सारा जो काला धन है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, जो अगर यहाँ पे स्टार मार्क कर लेते हैं कि जो चुनाव सुधार है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ब्लैक मनी जो सबसे ज़्यादा खर्च हो रही है वो आज की डेट में, वो यहाँ पर मतलब खर्च, और ये जो जहाँ पर लगाई जा रही है वो यहाँ पर इलेक्शन के दौरान ही सबसे ज़्यादा यहाँ पे यूज़ की जाती है। तो इसको लेकर भी हमें एक तरीके का या गवर्नमेंट को या भारत सरकार को एक नियम बनाना होगा कि उचित सुधार कर सके। यहाँ पर एक होता है कि कलीग को एक या जो एम्प्लॉई हैं उनको एक ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, एक अच्छी खासी ट्रेनिंग प्रोवाइड करना एक डोमेस्टिक लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे, ताकि वो अपने काम को बेहतर कर सकें। For example financial intelligence unit India ने अपने ही जो एम्प्लॉई हैं उनको कि भैया जो आतंकवादियों को जो रुपया दे रहे हैं, जो ब्लैक मनी है उनको रोकने के लिए काफ़ी जगह उनको प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रही है, जिसके उनकी स्किल इंप्रूव हो रही है। तो ऐसा प्रयास और करना होगा हमको। बैंक लेन देन को प्रोत्साहित करना होगा। देखिए federation of Indian federation of Indian chambers of commerce and industry ने बताया है कि देखिए अगर आप इंसेंटिवाइज करेंगे, यानी लोगों को इस तरीके के मोटिवेट करेंगे कि आप बैंक से लेन देन करिए, आपको इंसेंटिव मिलेगा, आपको इस चीज़ में छूट मिलेगी, तब यहाँ पर क्या होगा कि अगर पैसा आप कह रहे हो कि नगद हो रहा है तो नगद में देखिए उसको पकड़ ही नहीं पाएंगे। अगर उसको डिजिटलाइज कर दिया गया तो वहाँ पर तो चीज़ें सरेआम सर गवर्नमेंट के सामने आ जाएंगी कि हाँ ये पैसा यहाँ से जनरेट हुआ था, यहाँ गया, इसको ट्रांसफ़र किया गया। तो इसके लिए तो बैंकिंग का सहारा लेना पड़ेगा या फिर IT companies का सहारा लेना पड़ेगा, उनके एक इंफ्रास्ट्रक्चर हमें यूज़ करना पड़ेगा, तब ये चीज़ें सही हो पाएंगी, इस काले धन को तब रोक पाएंगे। तो आज का ये जो टॉपिक था काले धन से रिलेटेड, I hope so आप लोगों को समझ में आया होगा। और ये जो पीडीएफ है वो आप लोगों को इस चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कहीं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। और साथ ही साथ Facebook Group का भी मिलेगा, वहाँ पर भी मिल जाएगी, Facebook Page का भी है, वहाँ पर भी आप लोगों को मिल जाएगी। तो आपको लिखने की टेंशन नहीं लेनी है, लिखना तो मैंने आप लोगों के लिए ईजी कर रखा है। ये जाकर आप डाउनलोड कर लीजिए। और वैसे भी देखिए यू ए हंड्रेड परसेंट वो अपने आप को कह रहे हैं कि पेपरलेस हो गए हैं, अब वो वहाँ पर कागज़ यूज़ नहीं कर रहे। तो एक तरीके का मैं भी आप लोगों को पेपरलेस कर रहा हूँ। आप ये पीडीएफ डाउनलोड करिए और अच्छे से एकदम आसानी से इसको पढ़िए। और पसंद आए हैं तो वीडियो भाई लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आए तो देखिए शेयर करने में क्या आता है, शेयर कर दीजिए दोनों, मतलब एक ऐसा निशान है ना शेयर करने वाला या ऐसा कुछ करके, तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी और चैनल को भी। Thank you for watching this video.